नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Rpsc exam with Akash Katewa पर। दोस्तों मैं हूं आपका अपना दोस्त कपिल झाझड़िया और आज का हमारा टॉपिक होगा समय तथा दूरी। इससे पहले मैं समय तथा कार्य, पाइप तथा टंकी, ऐसे क्वेश्चन, प्रतिशतता, साधारण ब्याज, इस इस तरह के बहुत से टॉपिक मैं पहले करवा चुका हूँ। लाभ तथा हानि हुई, ऐसे टॉपिक जो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। वो पार्ट नंबर वाइज भी हैं। ये पार्ट नंबर एक है, हो सके तो इसका पार्ट नंबर दो भी निकल जाएगा या फिर न भी निकले, इसलिए मैंने यहाँ पर पार्ट नंबर एक नहीं लिखा। चलो देखिएगा गाइज, समय तथा दूरी में एक फॉर्मूला है, चाल बराबर दूरी बटा समय। आप इस फॉर्मूले को याद कर लीजिएगा, लगभग स्टूडेंट को याद ही है क्योंकि ये शुरू से चलता रहा है, चाल बराबर दूरी बटा समय। देखिएगा गाइज, इसका दो नंबर का पॉइंट है कि यदि ए तथा बी की चालों का अनुपात ए अनुपात बी हो, मतलब दो कैंडिडेट या फिर दो कुछ भी दो है, दो स्कूटर हो, दो बाइक हो, दो गाड़ी हो, दो ट्रक हो, दो ट्रैक्टर हो, कुछ भी दो चीज़ है, उसकी चालों का अनुपात अगर ए अनुपात बी है तो, तो एक ही दूरी तय करने में इनके द्वारा लिए गए समय का अनुपात इसका उल्टा बी अनुपात ए होगा। मतलब मान लो दो बाइक हैं, मान लो दो बाइक हैं, एक तो ये है और एक ये है, अगर इनकी चालों का अनुपात दो अनुपात तीन है तो इनके द्वारा तय की इनके द्वारा एक ही दूरी तय करने में जो समय लिया गया है उस समय का अनुपात होगा तीन अनुपात दो। इसका कहने का मतलब ये है गाइज कि चाल का अनुपात समय के अनुपात का उल्टा होता है, ठीक है गाइज, मत या फिर समय का अनुपात चाल के अनुपात का उल्टा होता है। अगर चाल का अनुपात ए अनुपात बी है तो गाइज समय का अनुपात बी अनुपात ए होगा, ठीक है गाइज। चलिएगा पॉइंट नंबर तीन में, यहाँ पर लिखा हुआ है, माना कोई व्यक्ति एक निश्चित दूरी एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा इतनी ही दूरी वाई किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है तो पूरी यात्रा में औसत चाल, तो इसका ये फॉर्मूला है, देखिएगा गाइज, इसका फॉर्मूला है दो कोष्टक पहली चाल गुणा दूसरी चाल। मान लो पहली चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है, दूसरी वाई, तो एक्स गुणा वाई बट्टा दोनों चालों का योग एक्स प्लस वाई कोष्टक वन, मतलब दो कोष्टक चालों का गुणनफल बट्टा चालों का योग, ठीक है गाइज, ये इसका फॉर्मूला है। आप इस पूरे पेज का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आपको आगे दिक्कत ना आए, ठीक है गाइज, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट में इतना समय नहीं लगता है, शायद सभी ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। देखिएगा गाइज, हमारा क्वेश्चन नंबर एक होगा ये, एक स्कूटर सवार एक स्कूटर सवार चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक मिनट में कितनी दूरी तय करेगा। हमें मिनट की पूछी है, तो हम मिनट में ज्ञात करेंगे। किलोमीटर को हम पहले किसमें बदलेंगे? मीटर प्रति सेकंड में। चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, चौवन गुणा। मैंने आपको समय तथा कार्य, समय तथा कार्य वाली टॉपिक में मैंने बताया था कि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से गुणा और मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए अठारह बटा पाँच से गुना करते हैं। ये मैंने समय तथा कार्य वाली टॉपिक में बता दिया था। तो गाइस ये चौवन किलोमीटर प्रति घंटा इसे मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से गुणा चौवन गुणा पाँच बटा अठारह, अठारह तीय चौवन चौवन, पाँच तीय पंद्रह। इसका मतलब क्या गया? पंद्रह मीटर प्रति सेकंड। क्यों? क्योंकि किलोमीटर प्रति घंटा को हमने मीटर प्रति सेकंड में बदल लिया, जो यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है गाइज, इसका पंद्रह मीटर प्रति सेकंड मतलब पंद्रह मीटर कितने सेकंड में? एक सेकंड में। मतलब ये एक सेकंड में कितनी दूरी तय की? पंद्रह मीटर। हमें पूछ पूछी कितनी है? एक मिनट में। एक मिनट में कितनी सेकंड होते हैं? साठ सेकंड। इसका मतलब साठ सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा? पंद्रह गुणा साठ, नौ सौ मीटर। ठीक है गाइज, इसकी चाल ये है, इसे मीटर प्रति सेकंड में बदल ली। इसका मतलब है कि एक सेकंड में इसने तय की गई दूरी पंद्रह मीटर। तो इसने हमें पूछी एक मिनट की, तो एक मिनट में कितनी सेकंड होते हैं? साठ। तो साठ सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा? पंद्रह गुणा साठ, नौ सौ मीटर। ठीक है गाइज, चलेगा गाइज हमारे क्वेश्चन नंबर दो में। स्कूटी सवार पर एक व्यक्ति, स्कूटी पर सवार एक व्यक्ति पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से तीन घंटे बीस मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? अब की बार दूरी पूछे कि वो कितनी दूरी तय करेगा, कितनी देर में? तीन घंटे बीस मिनट में। मतलब तीन घंटे बीस मिनट दस बटा तीन घंटे, इसे सोल्व करेंगे तो तीन घंटे बीस मिनट ही आएगा। ठीक है गाइज, इसकी चाल कितनी है? पाँच मीटर प्रति सेकंड। पूछी कि इसने पूछे किस, मतलब इसने दूरी देने के लिए टाइम किसमें दे रखा है? घंटे में। इसका मतलब मीटर प्रति सेकंड को किसने किसमें कन्वर्ट करेंगे? किलोमीटर प्रति सेकंड में। इसलिए मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में कन्वर्ट करने के लिए किससे गुणा करते हैं? अठारह बट्टा पाँच से गुणा करते हैं गाइज। ये कितने मीटर प्रति सेकंड है? पाँच मीटर, पाँच है, तो इसे किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बट्टा पाँच से गुणा कर देंगे। इसका मतलब पाँच गुणा अठारह बट्टा पाँच। ठीक है गाइज, इसे ये लिख रखा, इसे सोल्व करेंगे तो पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, अठारह बचेगा, अठारह किलोमीटर प्रति घंटा। मतलब चाहे तो पाँच मीटर प्रति सेकंड कह दो या फिर अठारह किलोमीटर प्रति घंटा कह दो, बात एक ही है। हमने मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज कर लिया, कन्वर्ट कर लिया। इसका कहने का मतलब ये है कि एक घंटे में ये 18 किलोमीटर दूरी तय करता है, तो दस बट्टे तीन घंटे मतलब तीन घंटा बीस मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? अठारह गुणा दस बट्टा तीन।
तीन छः अठारह, दस गुणा छः बराबर साठ किलोमीटर। ठीक है गाइज, इस, इसमें पूछा है कि उस स्कूटर सवार व्यक्ति की चाल है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसकी चाल लिख दी पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। इससे हमने किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट कर लिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टाइम दे रखा था घंटे में, तीन, तीन घंटे बीस मिनट लिख दो या फिर तीन दस बटा तीन घंटे लिख दो, बात एक ही है गाइज। ठीक है गाइज, हमने ये लिख लिया, दोनों चेंज किया तो आया अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा। इसका 18 किलोमीटर प्रति घंटा, 18 किलोमीटर प्रति घंटा मतलब प्रत्येक घंटे में, मतलब हर एक घंटे में वो 18 किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो हमें पूछा कितने घंटे का है, दस बट्टा तीन का, तो दस बट्टे तीन घंटे में वो कितनी दूरी तय करेगा, अठारह गुणा दस बट्टा तीन बराबर साठ किलोमीटर। इसका मतलब वो दस बट्टे तीन घंटे या फिर तीन घंटे बीस मिनट में कितनी दूरी तय करेगा, साठ किलोमीटर दूरी तय करेगा वो। ठीक है गाइज, चलेगा हमारे क्वेश्चन नंबर तीन में। एक व्यक्ति कार द्वारा नगर ए से नगर बी तक बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। वह नगर बी से नगर ए तक अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस लौटता है। मतलब जाता है वो बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और आता है वो अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल क्या है? औसत चाल का मैंने गाइज आपको पहले पेज पर फॉर्मूला बताया था, देखिएगा गाइज वो फॉर्मूला है ये, मतलब ये फॉर्मूला वहाँ पे लगेगा। तो हमारा ये क्वेश्चन था, फॉर्मूला क्या था, दो कोष्टक इनकी चालों का गुणनफल बहत्तर गुणा अड़तालीस, बहत्तर गुणा अड़तालीस बट्टा चालों का योग बहत्तर प्लस अड़तालीस, बहत्तर प्लस बहत्तर प्लस अड़तालीस एक सौ बीस। इसका मतलब दो कोष्टक, दो कोष्टक बहत्तर गुणा अड़तालीस बट्टा एक सौ बीस, ये मैंने लिख रखा है यहाँ किलोमीटर प्रति घंटा। इसे सोल्व करेंगे तो आएगा सत्तावन पॉइंट छः किलोमीटर प्रति घंटा। इसका मतलब पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल कितनी थी, सत्तावन पॉइंट छः किलोमीटर प्रति घंटा। वैसे औसत अलग तरीके से होता है, देखो कि जाते इसमें पाँच आते इसमें दस, तो दोनों की औसत चाल कितनी होगी, पाँच प्लस दस बट्टा दो, इस प्रकार से होती है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा गाइज। औसत चाल का जो हमने पीछे फॉर्मूला लिखाया था पेज नंबर एक पर, उस तरीके से ये क्वेश्चन होगा गाइज। ठीक है गाइज, चलिएगा हमारे क्वेश्चन नंबर चार में।
मैं अपने घर से कॉलेज के लिए एक निश्चित समय पर चलता हूँ। मैं अपने घर से कॉलेज के लिए एक निश्चित समय पर चलता हूँ। यदि मैं पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलूँ, अगर मैं पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलूँ तो मुझे सात मिनट की देरी हो जाती है। परंतु यदि मैं छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलूँ तो ठीक समय से पाँच मिनट पहले पहुँच जाता हूँ। मेरे घर से कॉलेज की दूरी कितनी है? देखिएगा गाइज, मान लीजिए कि मेरे घर से कॉलेज की दूरी है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। मान लीजिए कि हम मेरे घर से कॉलेज की दूरी कितनी है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिएगा गाइज, दो, दो, दोनों चालों में लगे समय का अंतर कितना है, दोनों चालों में समय का अंतर कितना है। देखो अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाए वो, अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाए तो वो समय से सात मिनट, सात मिनट बाद पहुंचता है। और अगर छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाए तो वह समय से पाँच मिनट पहले पहुंच जाता है। तो अंतर कितने का हुआ, मतलब ये जीरो मान लो वर्तमान, तो पाँच तो ये और सात ये, पाँच और सात बारह, समय का अंतर कितना हुआ गाइज, बारह। तो मैंने दोनों चालों में लगे समय का अंतर बारह मिनट लिख दिया। क्यों? क्योंकि समय मिनट में दे रखा है इसलिए मिनट आ गया, अगर घंटे में दे रखा तो घंटा आ जाता। ठीक है गाइज, तो दोनों, दोनों चालों में लगे समय का अंतर बारह मिनट है। तो इसमें दोनों चालों के में लगे समय का अंतर, चाल बराबर क्या सूत्र था गाइज, चाल बराबर दूरी बटा समय। तो समय बराबर चाल बराबर दूरी बटा समय, तो समय बराबर दूरी बटा चाल। ठीक है गाइज, क्योंकि दोनों चालों में लगे समय का अंतर है तो समय, अभी हमें अंतर किसका दे रखा है गाइज, समय का। तो यहाँ पर समय का फॉर्मूला लगेगा, दूरी बटा चाल। दूरी कितनी है एक्स बटा चाल कितनी है, पहली तो है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। चालों का अंतर है गाइज बारह मिनट, तो चालों का अंतर एक्स बटा पाँच माइनस दूरी एक्स बटा चाल, दूसरी चाल कितनी थी छः, मतलब इन चालों का अंतर किसके बराबर है गाइज, बारह के, बारह मिनट के। <clears throat> ये बारह मिनट के है गाइज, और हम इसे कन्वर्ट करेंगे किसमें, घंटे में। तो क्या हो जाएगा गाइज ये बारह बटा साठ घंटे। क्यों? क्योंकि इसमें जो, जो ये चाल दे रखी है गाइज, जो ये किलोमीटर प्रति घंटा में दे रखी है, इसलिए मिनट को हम किसमें कन्वर्ट करेंगे, घंटे में। तो बारह बट्टा साठ हो जाएगा। हम इसे सेकंड में भी कन्वर्ट कर सकते थे, लेकिन बाद में आंसर सेकंड में आ जाता। बात वही आती है, चाहे किसमें भी कन्वर्ट कर लीजिए। तो हमने इसे कन्वर्ट कर लिया घंटे में, तो साठ का भाग दे दिया। अगर सेकंड में कन्वर्ट करते तो साठ से गुणा कर देते। ठीक है गाइज, तो इन दोनों का, इनके दोनों चालों में लगे समय का अंतर कितना है? एक्स बट्टा पाँच माइनस एक्स बट्टा छः। और वैसे समय का अंतर कितना है इसमें? बारह, तो लिख दिया बारह। इसे इसे घंटे में कन्वर्ट करने के लिए इसमें साठ का भाग दे दिया गाइज। इसे सोल्व करेंगे तो आएगा छः एक्स माइनस पाँच एक्स बराबर छः, मतलब एक्स बराबर छः। एक्स क्या थी? एक्स थी गाइज दूरी, माना घर से कॉलेज की दूरी थी एक्स, तो एक्स का मान कितना आ गया गाइज? छः। इसका मतलब उसके घर से कॉलेज की दूरी कितनी थी? छः किलोमीटर। सॉरी गाइज मैंने यहाँ पर सॉरी गाइज मैंने यहाँ पर एक्स किलोमीटर प्रति घंटा लिख दिया, क्योंकि दूरी कभी एक्स किलोमीटर प्रति घंटा भी नहीं होगी, यहाँ पर आएगा ओनली घंटा पर किलोमीटर। ठीक है गाइज, इसका आंसर होगा एक्स बराबर छः, मतलब छः किलोमीटर। मतलब कॉलेज से मेरा घर कितनी दूर है? छः किलोमीटर की दूरी पर है गाइज। ठीक है गाइज, चलिएगा हमारे क्वेश्चन नंबर पाँच पर। दो साइकिल सवार बराबर दूरी क्रम से पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा तथा सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करते हैं। यदि दूरी तय करने में से एक तय करने में एक सवार को दूसरे सवार से सोलह मिनट अधिक लगते हैं, कितने मिनट अधिक लगते हैं? सोलह। ये क्या है गाइज? ये अंतर है किसका? इनकी समय का। ये समय का अंतर है गाइज। क्यों? क्योंकि पहले को 16 मिनट कम लगे, दूसरे को 16 मिनट मिनट बत्ती मतलब ज्यादा लगे। इसका मतलब 16 क्या है गाइज? ये इनके समय का अंतर है। इसका मतलब समय बराबर दूरी बटा चाल, तो समय का अंतर है सोलह, सोलह समय का अंतर समय बराबर दूरी बटा चाल, इन इन दोनों के समय का भी अंतर आएगा, तो समय बराबर दूरी बटा चाल। इसने पूछे कि यह दूरी कितनी है, फिर से देखिएगा गाइज। दो साइकिल सवार बराबर दूरी क्रम से 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल तथा 16 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करते। यह दूरी तय करने में एक सवार को दूसरे सवार से 16 मिनट अधिक लगते हैं। यह दूरी कितनी है? उसने दूरी पूछी है तो माना माना वह दूरी कितनी है? एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है गाइज। मान लीजिए वो दूरी है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, और ये 16 क्या है गाइज? यहाँ पर 16 है समय का अंतर, समय का अंतर कितना है? 16। तो इन चालों में भी समय का अंतर, समय बराबर दूरी बटा चाल, समय का अंतर 16 है, तो इन चालों से समय का अंतर कितना आएगा? समय बराबर दूरी बटा चाल, दूरी कितनी है? एक्स बटा पहली चाल कितनी है? 15, माइनस समय बराबर दूरी बटा चाल, दूरी कितनी है? एक्स बटा चाल कितनी है? दूसरी चाल 16 किलोमीटर प्रति घंटा, तो 16। अब 16 को भी, 16 किसमें है? ये 16 मिनट है गाइज, यहाँ पर देखिएगा गाइज 16 मिनट में है, तो इसे घंटे में कन्वर्ट करने के लिए 60 से भाग दे देंगे गाइज, 60 से भाग दे दिया। अब हम इसे सोल्व करेंगे तो सोलह एक्स माइनस पंद्रह एक्स बराबर सोलह बटा साठ।
नहीं लघु लघुत्तम लेंगे इसका और इसे सोल्व करेंगे तो आएगा सोलह एक्स माइनस पंद्रह एक्स बराबर चौंसठ। यहाँ पर इसे सोल्व करेंगे एक्स माइनस एक्स बटा पंद्रह माइनस एक्स बटा सोलह बराबर सोलह बटा साठ। अगर हम इसे सोल्व करेंगे तो आएगा सोलह एक्स माइनस पंद्रह एक्स बराबर चौंसठ। इसका मतलब सोलह एक्स माइनस पंद्रह एक्स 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 बराबर चौंसठ। हमें पूछा क्या था, एक्स ही चाहिए था और एक्स है क्या, दूरी, तो इसलिए वो दूरी कितनी है गाइज, चौंसठ किलोमीटर। क्यों? क्योंकि चाल किलोमीटर में थी, हमने इस मिनट को भी किलोमीटर में ए, घंटे में ही कन्वर्ट कर लिया, इसलिए किलोमीटर प्रति घंटा में चाल थी तो दूरी भी कितनी में आएगी, किलोमीटर में। अगर हम चाल को मीटर प्रति सेकंड में बदल लेते तो ये जो अक्ष आता ना वो मीटर में आता और इससे ज़्यादा आता। ठीक है गाइज, वैसे ज़्यादा नहीं मतलब संख्या में ज़्यादा आता, उसे वह किलोमीटर में बदलते तो यही चौंसठ ही आता। ठीक है गाइज, अगर इसे मीटर प्रति सेकंड में बदलने पर ये इन्हें मीटर प्रति सेकंड में बदलने पर ये भी मीटर में आता। अब किलोमीटर प्रति घंटा में ही है तो ये भी किसमें ही है, किलोमीटर। इसका मतलब वो दूरी कितनी है गाइज, एक्स बराबर चौंसठ किलोमीटर। ठीक है गाइज, आज का हमारा टॉपिक पूरा हुआ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ साथ वो बेल आइकन वाली घंटी के चिन्ह को भी दबा लीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहे। Thank you दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।